दोस्तों जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, ये मेरे पास एक बाइक आई है। तो अक्सर आपने देखा होगा यहाँ पर जो ये ऑयल का बोल्ट होता है, तो यहाँ पर जब ये इस चैम्बर की चूड़ी खराब हो जाती है तो ऐसे में बहुत सारे मैकेनिक क्या करते हैं, यहाँ पर ये इसमें ओवर साइज बोल्ट लगा देते हैं। तो यहाँ पर ये कुछ काम चला देता है, लेकिन ये इसका पक्का परमानेंट ओरिजिनल सॉल्यूशन नहीं है। तो यहाँ पर इसके बाद हम क्या करते हैं, जैसे कि ये मेरे पास कुछ बोल्ट वगैरह पड़े हुए हैं, तो यहाँ पर मैं आपको दिखा दूँ, ये तेरह एम एम का है। तो यहाँ पर हम जो क्या करते हैं, जैसे कि ये हमारा सात का बोल्ट होता है सत्रह एम एम का, तो जब ये यहाँ पर इसकी चैम्बर की चूड़ी ख़राब हो जाती है, जैसे कि ये वाली, तो इसके बाद हम यहाँ पर ये तेरह एम एम का जो बोल्ट होता है इसकी चूड़ी यहाँ पर काट देते हैं। तो ये हमारे पास इसकी टैप होती है जिसके मदद से हम ये चूड़ी काट देते हैं। और इसके बाद जैसे कि ये कुछ सालों बाद मान लो इसकी चूड़ी भी ख़राब हो जाती है, तो इसके बाद यहाँ पर ये चौदह एम एम का हम इसमें ये बोल्ट लगाकर इसकी चूड़ी काट देते हैं, और इसके बाद ये पंद्रह का, तो ऐसे ये चलती रहती है। तो यहाँ पर ये तो हो गई हमारी ऑयल बोल्ट की जो चूड़ी यहाँ पर ख़राब हो जाती है। तो इसका सॉल्यूशन तो यहाँ पर ये है जो हम यहाँ पर ये बोल्ट लगा देते हैं। लेकिन यहाँ पर अक्सर होता क्या है, जैसे कि मैं इस बाइक में टाइमिंग चेन डाल रहा था, तो अभी हमारा सामान यहीं पर पड़ा है और ये इसका बोल्ट है। तो यहाँ पर बहुत से मैकेनिक क्या करते हैं, जो मोटा स्प्रिंग होता है वो इसमें डाल देते हैं। तो इससे होता क्या है, यहाँ पर देखिए ये जो इसका बोल्ट है यहाँ पर ये धागा लगाकर इस पर चढ़ाया हुआ है, और यहाँ पर जब ये हम इसमें लगाते हैं तो ये फ्री हो रहा था। तो ऐसे में यहाँ से काफ़ी ऑयल का रिसाव भी हो रहा था। तो यहाँ पर अब देखिए मैं आपको दिखा दूँ, जैसे कि ये इसका बोल्ट है, ठीक है, टाइमिंग चेन वाला। तो यहाँ पर मैं आपको लगा के दिखा देता हूँ। देखिए ये जो है इसके अंदर ऐसे ही चला जाता है, देखिए। तो ये यहाँ पर इतना फ्री हो चुका है, यहाँ से ऑयल का रिसाव हो रहा था और यहाँ से ये चैम्बर कुछ क्रैक हो रहा है और यहाँ से चूड़ी भी खराब है, आप देख सकते हैं। मैं आपको दिखा दूँ तो यहाँ से ये चूड़ी बिल्कुल ख़राब हो गई है। तो जिसके चलते यहाँ पर जो ये बोल्ट होता है यहाँ पर ये इसमें आगे टाइट नहीं हो रहा। तो इसके बाद हमने करना क्या है, यहाँ पर जो ये हमारे पास तेरह एम एम का बोल्ट होता है इसको हमने यहाँ पर लगाना है। तो यहाँ पर मैं आपको चेक करा दूँ। तो यहाँ पर देखिए जब हम इसको चेक करते हैं तो ये इसके अंदर भी काफ़ी फ्री है, देखिए। तो यहाँ पर ये जो तेरह एम एम का बोल्ट है यहाँ पर ये इसमें अगर हम इसकी चूड़ी काट देंगे तो ये इसमें कामयाब नहीं होगा। तो इसके बाद अब हमने करना क्या है, यहाँ पर तेरह का हमारे पास इसमें ये जो बोल्ट है ये इसमें कामयाब नहीं होगा। और इसके बाद जो ये चौदह नंबर का है तो उसको हम चेक करते हैं।
देखिए यहाँ पर, तो यहाँ पर ये इसकी आधी चूड़ी थोड़ी यहाँ से जैसे खराब है ये चल जाएगी, ठीक है। तो ये जो चौदह नंबर की इसमें चूड़ी कट जाएगी। और जो हमारे पास ये पंद्रह का है, मैं आपको पंद्रह का चेक करा देता हूँ। तो हम यहाँ पर पंद्रह का भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पर ये पंद्रह का तो अभी हम नहीं लगाएंगे, तो जब कभी ये ख़राब हो जाएगा तब बाद का ये इसमें काम है। तो फिलहाल हमने इसमें तेरह नंबर की चूड़ी काट देनी है। अब यहाँ पर देखिए ये जो हमारे पास बोल्ट वगैरह होते हैं, ये चौदह एम एम, ये तेरह एम एम और ये यहाँ पर पंद्रह एम एम। तो ये मेरे पास बोल्ट रखे हैं, ठीक है। तो ये हम मंगवा लेते हैं सामान वाले से। और इसकी जो यहाँ पर ये टैप होती है मैं आपको दिखा दूँ। तो यहाँ पर देखिए ये जो हमारे पास टैप होती है ये तेरह बाई डेढ़ की होती है। तो ये तेरह एम एम के जो यहाँ पर बोल्ट होते हैं उनके लिए होती है। और इसके बाद ये हमारे पास चौदह नंबर की है, चौदह बाई डेढ़ आप देख सकते हैं, ठीक है, इस पर लिखा हुआ है। तो ये चौदह नंबर की है। इसके बाद ये जो हमारे पास पंद्रह नंबर के बोल्ट हैं, यहाँ पर ये पंद्रह नंबर की होती है। तो इस तरीके से हम यहाँ पर अपने आप ही चूड़ी काट देते हैं। अब यहाँ पर चूड़ी काटनी कैसी है ये मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर, तो यहाँ पर ये हमने इसमें तेरह की नहीं काटनी, हमने इसमें चौदह नंबर की काटनी है। तो आपके पास यहाँ पर जैसे कि ये कूलर होते हैं, इसमें मैंने जो है ऑलरेडी ग्यारह नंबर की लगाई हुई है, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो हमारे चैन कवर होते हैं इनकी चूड़ी ख़राब हो जाती है। तो यहाँ पर हम जो है ये चूड़ी काट देते हैं। तो ये आपके पास होने चाहिए। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप यहाँ पर दस नंबर की चाबी का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए आपने इसको ऐसे बिल्कुल सीधा यहाँ पर लगा देना है, ठीक है। तो थोड़ा इसको हाथ से आप इसकी चूड़ी एक दो टाइट करेंगे जिससे यहाँ पर ये बिल्कुल सीधा हो जाए। तो यहाँ पर ये बिल्कुल सीधा हो गया। अब इसके बाद आपने यहाँ पर ऐसे इसको पकड़ के इसकी चूड़ी ऐसे काट देनी है। तो जब ये चूड़ी कट जाए इसके बाद आपने यहाँ पर इसको ओपन कर लेना है। आप जो यहाँ पर ये टैप होती है डाई, इसे आगे थोड़ा सा ग्रीस लगा लें ताकि जो इसके ये कण होंगे ये इसके इंजन के अंदर न जाएं। तो यहाँ पर देखिए ये जो इसके कण है यहाँ पर कितने चिपक गए हैं जो चैम्बर के हैं। तो यहाँ पर ये हमारी चूड़ी कट गई है। मैं आपको थोड़ा इसको साफ करके दिखा देता हूँ। तो आपने इसको ऐसे थोड़ा साफ कर लेना है, तो ये एकदम से साफ हो जाएगी।
तो अब यहाँ पर देखिए हमने इसकी चूड़ी काट दी है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये हमारा चौदह एम एम का जो बोल्ट है, ठीक है, आपने इसको साफ कर लेना है। और यहाँ पर अब देखिए ये कितनी आसानी से यहाँ पर ये काम हमारा बन गया। अब आपने यहाँ पर करना क्या है, यहाँ पर जो ये बोल्ट होता है यहाँ पर ये इसमें एक वार्सल आपने रख देनी है और थोड़ा सा यहाँ पर जो हमारी रेजिमोंड होती है ट्यूब, यहाँ पर ये इसके ऊपर थोड़ा सा आपने लगा देना है, क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा जो है ये चैम्बर क्रैक हो रहा है, ये पहले ही है यहाँ पर देखिए, तो ताकि यहाँ पर ये रिसाव ना हो। तो अब यहाँ पर आपने जो ये इसकी पुश रॉड होती है, यहाँ पर नई इसमें पुश रबड़ लगा देनी है और यहाँ पर इसके अंदर ऐसे इसमें डाल देनी है। और इसके बाद जो ये स्प्रिंग होता है आपने नया डाल देना है, ठीक है, जब आप इसमें नई टाइमिंग चैन डालें। और ये जो हमारा बोल्ट है यहाँ पर आपने थोड़ी सी रेजिबोल्ट लगा देनी है, ठीक है। तो यहाँ पर क्योंकि ये थोड़ा सा खराब हो रहा है तो यहाँ पर ये लगा के आपने इसमें इसको ऐसे टाइट कर देना है। तो अब आपने यहाँ पर ये लगाकर इसको टाइट कर देना है। तो यहाँ पर ये जो है हमारा काम बन गया। तो यहाँ पर ये जो बोल्ट है हमने ये इसमें चौदह नंबर की चूड़ी काट के यहाँ पर ये चौदह नंबर का बोल्ट इसमें लगा दिया। यहाँ पर भी इसी तरीके से लग जाते हैं, तेरह का, चौदह का, पंद्रह का, सोलह का, ठीक है। और यहीं पर इसी तरीके से ये लग जाती है। तो यहाँ पर पहले चूड़ी खराब हो रही थी तो हमने यहाँ पर तेरह का नहीं लगाया क्योंकि यहाँ पर तेरह का काफी लूज था। तो यहाँ पर ये हमने चौदह की जो है चूड़ी काट के यहाँ पर इसको लगा दिया है। तो इस तरीके से हम जो है यहाँ पर जो ये बोल्ट वगैरह होते हैं इनको इसमें लगा देते हैं। तो आपके पास ये बोल्ट वगैरह होने चाहिए जिससे आपको यहाँ पर प्रॉब्लम ना हो। तो ये जो हमारे पास टैप वगैरह होती है ये भी आपके पास होनी चाहिए। तो यहाँ पर ये जो बोल्ट वगैरह होते हैं आपको अपने नज़दीकी जो ये बाइक के खराद वाले होते हैं उनसे मिल जाएंगे। तो उनसे आप लेकर ये टैप मंगवा लेना, अगर आपको मार्केट में मिल जाती है ठीक है, नहीं मिलती है तो आपको ये खराद वाले से मिल जाएगी। तो इस तरीके से आप जो है इसके अंदर ये चूड़ी काट सकते हैं। तो दोस्तों ये एक छोटी ही जानकारी थी। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज इसको लाइक कर देना, शेयर कर देना। चैनल पर पहली बार हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर देना। तो चलिए दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आप सबका दिल से धन्यवाद। आप सबका दिन शुभ रहे। जय हिंद, वंदे मातरम।